तो यह शुरू करते हैं सबसे पहले कोश्चन है यह किसको कहा जाता है कौछ से जगह को तो इसके एंसर होगा सेंट मेरी मैगोनल्ड चयर्ज ठुमबा केरल आगे बढ़ते हैं नेब्द सब्राइशनल माक्रो अंवा इंडिया अभी तक अपने नेशनल अनमल सुना मेरे इंडिया आगे बढ़ते हैं the geostationary satellites are placed in which orbit and at which height from the earth तो answer देखते हैं तो वो geostationary satellite जो होता है वो circular orbit पर fit किया जाता है और 36,000 km above the earth अगे देखते हैं the remote sensing satellite are used for groundwater, mineral, mapping या all तो उसके answer होगा all of the above चलिया आजए रखते हैं which one is used for the both coolant as well as moderator तो आपने पता होगा कि nuclear power plant में nuclear energy generate के लिए उसमें coolant और moderator की तरह कौन साइसा चीज़ें दोनों के रूप में इस्तमाल किया जा सकता है तो answer होगा heavy water D2O आगे देखते हैं देंग्यू चिकन कुनिया और जीका जीका विरस इस काउस देंग्यू चिकन कुनिया और जीका ये किस के कारण होता है तो इस cancer होगा एडीज, इजिप्टी, मस्कुटो आगे देखते हैं आगे देखते हैं अगे देखते हैं सहर्ष्टी और ये IISC बेंगलोर के द्वारा डेवलप किया गया है उसका स्पीड किया है 1.4 पीटा फ्लॉप्स आगे देखते हैं देखते हैं देखते हैं इन इंडिया दिया इन इंडिया में रिखते हैं वो कब रिखते हैं वो हो ऑषी, early-1960s में अगे रीखते हैं INSAT या-GSAT Communication Satellite Built और introduced END काउशी आल में इंडियुदेशर रिखते है INSAT या-GSAT Communication Satellite वो इंडियुदेशर रिखते हैं 1983 र sujet िंडियन Remote Sensing वो जिदुदेशर रिखते था 1988 2008 में चलिया अगे देखते हैंी नेंडेन सेट लाइट यूजपस फर घपियाश नावीगतित के लिए नविगत यह इंडियन नीवी त्वारा रिजाट किया गया है और यह है आई यार इन्यस सेटलाइट के लिगए गाता है अब देड्क है दें चंद्रयान 1 गाजाट अब डेट्थरू आबाउट जी है चंद्रयान 1 आपको पताओ को 2008 में लॉंच किये गया था तो वह ज्यादा सक्शं आगे देखते हैं, वार्टी इज़ हाइट रेंज आफ अर्थ एक्टमस्पेर है, वो कितने हाइट तक उपर फैला हुआ है, तो वो है अप्टू 400 किलोमेटर, और 400 किलोमेटर के उपर आधर हम जाएंगे, तो आफ्टर स्पेस शुरू है जाएगा, अगे देखते हैं, वार पर की अर्थ ग्रैविटी और सन ग्रैविटी जिस जिस पॉइंट पे बराबर होते हैं, उस पॉइंट को कहते हैं, लेगरेंजिस पॉइंट, चलिए, देखिए, अचाव, मॉम अनिकी, मार्स, और्विटर मिशन और चंदरयान, कब लॉंच किया गया था, तो वो, लॉंच किया गया था, 2013 में, मॉम को, और चंदरयान, 2008 में, चलिए, लेकिन, अब एक और कॉशन है, कि मॉम 2, जिया, मार्स और बेटल मिशन 2, और चंदरयान 2, कब शुडूल किया गया है, लॉंच करने का, तो उसका एंसर है, मॉम 2 को लॉंच होगा, 2020 में, और च चंदरयान को लॉंच किया गया है, 2018 में, ये टेंटेटिव डिट्स है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, दर रेंज एरिया औफ ब्लुटूथ एंड वाई-फाई, जिया, आप ब्लुटूथ और वाई-फाई बहुत इस्तिमाल करते हैं, तो जब बाता ये, किसका रेंज एरि होगा 2.4 से 5.2 हस्तर, चलिए, आगे देखते हैं, वीच वन कंजूम मोर पावर, LED और LED, LCD होगा यहां पर, सॉरी, ये LCD होगा, तो आपको बताते हैं, कौन सा LED या LCD में से कौन सा ज्यादा पावर कंजूम करता है, तो वो एंसर होगा LED, जी हाँ, LED ज्यादा पावर कंजूम करता है, LCD के मुकाबले, चलिए, आगे देखते हैं, आपने बहुत सारा रेजलिशन सुना होगा, HD, Full HD, QHD, 4K वीडियो, तो मजरा बताइए, कि इनका रेजलिशन क्या-क्या होता है, तो देखते हैं, Full HD का मतला होता है, 1080, QHD, अनि Quad Core High Definition का मतला होता है, 4 x 720 और 4K Do you know the maximum speed of 4G possible? अब कमेंट करके बताइए, कि 4G का maximum possible speed कितना होता है?